साथियों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे William Shakespeare की एक मोस्ट फेमस ट्रेजेडी जिसका नाम है Antony And Cleopatra. अगर हम Antony और Cleopatra की बात करते हैं तो सबसे पहली बार इसको परफॉर्म किया गया था 1606 से 1607 के बीच में, ठीक है। और ये यानी कि परफॉर्म से मतलब ये है, ये रिटर्न डेट है Antony और Cleopatra की, और इसको प्रिंट किया गया था यानी कि पब्लिश करवाया गया था वो 1623 में पब्लिश कराया गया था इनके सह एक्टर हेनरी और कॉन्डेल के द्वारा, ठीक है। अब हम लोग डिस्कस करेंगे इसकी समरी को। अगर हम इसके समरी की बात करें तो समरी डिस्कस करने से पहले इसके की फैक्ट्स को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। की फैक्ट में हमने क्या बताया, इसका फुल टाइटल क्या है, the tragedy of Antony and Cleopatra. और इसका सोर्स अगर हम बात करें तो प्लूटार्क्स लाइव्स इसका क्या है, सोर्स है। क्या है, प्लूटार्क्स लाइव्स इसका सोर्स दिखाया जाता है। और ये जो प्लूटार्क लाइफ है ट्रांसलेटेड किया गया था थॉमस नॉर्थ के द्वारा, कब, पंद्रह सौ नवासी उनासी में, यानी कि 1579 में इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया गया था। किसके द्वारा, थॉमस नॉर्थ के द्वारा। इतनी चीज़ें क्लियर हो गई। और सिर्फ इकलौता यही सोर्स नहीं है, इसके अलावा भी इसके दो अन्य सोर्स भी हैं, ध्यान बनाए रखना। अगर हम इसके प्रोटोगनिस्ट की बात करें तो प्रोटोगनिस्ट कौन दिखाया जाता है, मार्क Antony दिखाया जाता है, जो कि one of the triumvirs of Rome, जो तीन ट्रायम्बर्स होते हैं रोम के, उन तीनों ट्रायम्बर्स में से एक मार्क Antony भी दिखाया जाता है। ये हमारे थ्री ट्रायम्बर्स होते हैं, पहला मार्क Antony होता है, दूसरा ऑक्टेवियस सीजर होता है और तीसरा लेपिडस। यही थ्री ट्रायम्बर्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें मार्क Antony जो है वो कौन है, प्रोटोगोनिस्ट है। किसका, Antony And Cleopatra का। इतना ध्यान। इसकी रिटर्न डेट क्या है, तो ये 1606 से 1607 के बीच में लंदन इंग्लैंड में इसको लिखा गया। और ये पब्लिश कब किया गया था, तो ये पब्लिश किया गया है इन the first folio 1623 में हेनरी एंड कॉन्डेल के द्वारा। इसके बाद सेटिंग अगर बात करें तो दी रोमन एम्पायर और इजिप्ट में इसकी सेटिंग दिखाई जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करें रोमन एम्पायर की ही बात कर लो तो इसकी सेटिंग में ध्यान बनाए रखना अलेक्जेंड्रिया, स्पेन, थ्री कॉन्टिनेंट दिखाए जाते हैं जैसे रोम, मेसिना, सीरिया और अदर पार्ट ऑफ जो रोमन एम्पायर है जिसमें इंक्लूडिंग दी सी, समुद्र में जो युद्ध वगैरह दिखाया जाता है वो भी सब इसके सेटिंग पार्ट है। जॉनर की बात करें तो जॉनर क्या है, ट्रेजेडी है, यानी कि ये ट्रेजेडी इन फाइव एक्ट, पाँच एक्ट की ये ट्रेजेडी है। लेकिन एक चीज़ ध्यान बनाए रखना भाई, इसके बारे में ध्यान क्या बनाए रखना है, नोट पॉइंट में ये ध्यान बनाए रखना है कि इस प्ले को Antony और Cleopatra को पढ़ने से पहले आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, जूलियस सीजर को। जब आप जूलियस सीजर को पढ़ लोगे तो आपको Antony और Cleopatra बहुत अच्छे से समझ आने लगेगा। तो सबसे पहले आप किसको पढ़िएगा, जूलियस सीजर। जूलियस सीजर को एक बार पढ़ लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी अच्छे से।
अब हम चर्चा करेंगे किसकी, लिस्ट की, लिस्ट ऑफ द कैरेक्टर। देखो मार्क Antony जो दिखाया जाता है वो कौन होता है, एक रोमन जनरल होता है and one of the three joint leaders, यानी कि एक रोमन जनरल दिखाया जाता है और one of the three joint leaders होता है। और दी अदर टू लीडर, दो अन्य लीडर भी यहाँ पर दिखाए जाते हैं। दो अन्य लीडर हमारे कौन कौन से होते हैं, एक तो हमारा ऑक्टेवियस सीजर और दूसरा लिपिडस। यही दोनों, यही तीनों लोग हु रूल, जो रूल करते हैं दी रोमन रिपब्लिक, यानी कि जो रोमन एम्पायर होता है, रोम की जो जनता होती है, रोम की जनता के ऊपर आफ्टर दी असेसिनेशन, हत्या कर देने के बाद किसकी, जूलियस सीजर। जब जूलियस सीजर की हत्या हो जाती है रोम में, तो रोम में ये तीनों लोग मिलकर के क्या करते हैं, शासन करते हैं। कौन तीनों लोग? ये तीनों। कौन? ऑक्टेवियस सीजर, लिपिडस और मार्क Antony. लेकिन ये मार्क Antony Cleopatra के प्यार में पागल है, तभी इस प्ले का नाम भी है एंटोनियो और Cleopatra. इतना क्लियर हो गया है। तो इन तीनों के नाम भी ध्यान बनाए रखना, लिपिडस, मार्क Antony और ऑक्टेवियस सीजर, ये तीनों ही ट्राइम्बर्स कहलाते हैं। ट्राइम्बर्स का मतलब होता है त्रिदेव या तिगड़ी। मार्क Antony के बाद कौन आएगा? मार्क Antony के बाद भाई आएगा अब ऑक्टेवियस सीजर। ये ऑक्टेवियस सीजर कौन है? अनादर ट्राइम्बर्स है, यानी कि सेकेंड। पहले नंबर पे मार्क Antony, दूसरे नंबर पे ऑक्टेवियस सीजर, और थर्ड रूलर जो है यानी कि अनादर ट्राइम्बर है वो कौन है? लिपिडस है। इसके अब देखो अनादर कैरेक्टर कौन आ गया? फुलविया। लेकिन फुलविया में यहाँ पर ये देख लीजिएगा, ये लिखा हुआ है सिस्टर ऑफ ऑक्टेवियस, ये गलत लिखा हुआ है। Fulvia is not the sister of Octavius. Octavius की सिस्टर कौन होती है? ऑक्टेविया होती है। कौन होती है? ऑक्टेविया होती है, जिससे बाद में फुलविया की मृत्यु के बाद जो है ऑक्टेवियस सीजर शादी करता है। ठीक है, Fulvia is the wife of Octavius Caesar, ये सही है। और यहाँ पर अगर और कुछ लिखना है तो ये लिख सकते हैं कि Fulvia is the daughter of Marcus Fulvius Bembolio. ये मार्कस जो फुल्वियस होता है, ठीक है, उसकी डॉटर दिखाई जाती है। और इस प्ले में बहुत ये कहीं दिखाई नहीं जाती, बल्कि इसका नाम आता है फुल्विया का कि ये जो है ऑक्टेवियस सीजर की पत्नी है। ठीक है, इसकी मौत की खबर आती है कि फुल्विया की मृत्यु हो चुकी है। तो यहाँ पे ये गलत लिखा हुआ है, थोड़ा सही कर लीजिएगा। यहाँ पे करना है वाइफ ऑफ ऑक्टेवियस सीजर, और इसके बाद अगर डॉटर ऑफ लिखना है तो मार्कस फुल्वियस की ये डॉटर थी। ठीक है, चलो अब आगे हम लोग डिस्कस करते हैं फुल्विया के बाद किसकी। अच्छा, ये फुल्विया जो है वो शादी किससे करती है? ध्यान दीजिएगा, फुल्विया की शादी होती है मार्क एंटोनियो, किससे? मार्क Antony से इसकी शादी होती है। किसकी? फुल्विया की। और फुल्विया की जब मृत्यु हो जाती है, मृत्यु के बाद after the death of His wife, यानी कि मार्क Antony की पत्नी फुलविया की मृत्यु के बाद जो मार्क Antony होता है वो शादी कर लेता है किससे? ऑक्टेविया से शादी कर लेता है। ठीक है, ऑक्टेवियस कौन है इसके बारे में तो भाई सब लोग जानते हैं, ऑक्टेवियस सीजर कौन होता है। तो यहाँ पे पहली तो चीज़ तो ये लिख लीजिएगा, ये यहाँ पे भी थोड़ा गलत लिख गया है, यहाँ पे लिखा होना चाहिए ऑक्टेविया। ऑक्टेविया कौन होती है? ऑक्टेविया जो होती है वो ऑक्टेवियस सीजर की सिस्टर दिखाई जाती है, यानी कि बहन दिखाई जाती है, और मार्क Antony की ये पत्नी दिखाई जाती है। ठीक है, टायरस कौन होता है? टायरस जो ऑक्टेवियस सीजर होता है उसका लेफ्टिनेंट जनरल दिखाया जाता है। इनोबार्बस कौन होता है? इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, कहीं पर नोट डाउन कर लेना इनोबार्बस को, ये टीजीटी में खूब पूछ लिया जाता है। इनोबार्बस जो होता है वो एंट जो मार्क Antony होता है उसका मोस्ट लॉयल सपोर्टर दिखाया जाता है। अगर हम क्लोपेट्रा की बात करें तो क्वीन ऑफ इजिप्ट दिखाई जाती है। क्लोपेट्रा कौन दिखाई जाती है? क्वीन ऑफ इजिप्ट, इजिप्ट की रानी है। कौन? क्लोपेट्रा। देखो ये तो फुलविया हो गई और ये ऑक्टिविया हो गई। अगर हम क्लोपेट्रा की बात करें तो ये हमारी कौन हो गई? क्लोपेट्रा हो गई। ठीक है, जिससे कौन? मार्क Antony प्यार करता हुआ दिखाया जाता है। इतना क्लियर हो गया। अब अगला कैरेक्टर है हमारा कौन सा? इनोबार्बस तो बता दिया, क्लोपेट्रा ये क्वीन ऑफ इजिप्ट हो गई, इजिप्ट की रानी है, और ये प्यार किससे करती है? मार्क Antony से ये प्यार करती है। सेक्स्टस पॉम्पे की बात करें तो सन ऑफ लेट पॉम्पे, जो लेट पॉम्पे है उसके बेटे का नाम सेक्स्टस पॉम्पे है और इसकी शक्ति अब दिनों दिन बढ़ती जा रही है। ठीक है, और ये रोम पर जो है दोबारा से हमला करने यानी कि आक्रमण करने के बारे में सोच रहा है। इसके बाद में हम बात करेंगे डोमिटियस इनोबार्बस की, किसकी? डोमेटियस इनोबार्बस की और बिंटीडियस की। तो जो इनोबार्बस और बिंटीडियस है ये दोस्त दिखाए जाते हैं किसके? मार्क Antony के दोस्त दिखाए जाते हैं। इसके बाद कैंड कैंडियस की बात करेंगे तो जो कैनिडियस है, अगर हम कैनिडियस बात करें तो ये अनदर एंटोनीज लेफ्टिनेंट दिखाया जाता है, यानी कि आप कह सकते हो कैनिडियस जो है वो मार्क Antony का लेफ्टिनेंट जनरल है। इसके बाद चार्मियन, ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं, दोनों को ध्यान बनाए रखना, चार्मियन और इरास। ये जो चार्मियन और इरास हैं ये क्या होते हैं? क्लोपेट्रास की मेड दिखाई जाती हैं। जो क्लोपेट्रा है इजिप्ट की रानी, उसकी मेड सर्वेंट दिखाई जाती है चार्मियन और इरास। लास्ट में इन दोनों की भी मृत्यु सांप काटने से हो जाती है। इसके बाद में हम मार्डियाना की बात करेंगे तो मार्डियाना एक इनोच दिखाया जाता है। इनोच का मतलब होता है भैया हिजड़ा। मार्डियाना कौन दिखाया जाता है? एक इनोच यानी कि हिजड़ा दिखाया जाता है। एलेक्सिस जो होता है, देखो यहाँ पे तीन नाम दिए गए हैं, एक एलेक्सिस का नाम दिया गया है, डायोमेड्स का नाम दिया गया है, सेलुकस का नाम दिया गया है।
एलेक्सिस डायोमेट्स और सेलुकस, ये दोनों अटेंडेंट दिखाए जाते हैं, किसके? क्लियोपेट्रा के अटेंडेंट हैं। इसके बाद दी सूथ सायर, सूथ सायर को हमने जूलियस सीजर में भी डिस्कस किया था। ये क्या होते हैं? इजिप्शियन फार्चून टेलर होते हैं, यानी कि इजिप्शियन फार्चून टेलर का मतलब होता है भविष्यवक्ता, आपके भाग्य के बारे में बात करने वाले, आपके भविष्य के बारे में बताने वाले फार्चून टेलर हैं ये, ठीक है। हु फॉलो, जो फॉलो करते हैं Antony को, ठीक है, टू रोम एंड प्रिडिक्ट, भविष्यवाणी करते हैं डेट की हिज फार्चून, उनका भाग्य will always pale in comparison to Caesar, Caesar के कंपैरिजन में उनका जो भाग्य है वो हमेशा क्या होगा? धूमिल होगा, कम होगा। सेक्स्टस पार्टी की बात करें या मिनेक्रेट्स, मीनेस, ओके, बेरियस, इसके बाद में मिनेसिनस, एग्रिप्पा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, डोलाबेला इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, गैलस, ठीक है, थीडियस, थायरियस, इस ये सभी किसके, जो सीजर के दोस्त दिखाए जाते हैं। ऑक्टेवियस सीजर है उसके दोस्त होते हैं। इतना क्लियर हो गया। तो चलो ये तो थी आपकी किसकी, पहले हम लोगों ने क्या की फैक्ट को डिस्कस किया, इसके बाद में हमने किसको बात किया, लिस्ट की बात की। की फैक्ट में हमने तुम्हें बताया था ये जो Antony और Cleopatra है ये क्या है, एक रोमन प्ले है। अच्छा, रोमन प्ले में Antony और क्लियोपेट्रा के अलावा इनके तीन प्ले और आते हैं। वो तीन प्ले कौन है? एक तो आपका जूलियस सीजर हो गया, दूसरा आप कोरियोलेनस और टाइटस एंड्रोनिकस। तो ये चारों प्ले हो गए, कौन कौन सा? पहला Antony और Cleopatra, दूसरा जूलियस सीजर, तीसरा टाइ-, टाइटस एंड्रोनिकस और कोरियोलेनस। ये चारों रोमन प्ले हैं और चारों रोमन प्ले की जो सेट, अ, जो सोर्स दिखाया जाता है वो प्लूटार्क्स लाइफ से होता है, ठीक है। कौन सा? Plutarch life. अगर हम रोम में जूलियस सीजर के मरने के बाद, अब इसकी हिंदी स्टोरी बता रहा हूँ, ध्यान से सुनते रहिएगा बस सबको। हमने क्या बताया, अगर मैं रोम की बात करता हूँ तो रोम में जूलियस सीजर के मरने के बाद तीन लोग मिलकर के शासन करते हैं। वो तीनों लोग कौन हैं? पहला व्यक्ति सीजर का मित्र जिसका नाम मार्क Antony है, दूसरा जूलियस सीजर का बेटा जिसका नाम ऑक्टेवियस सीजर है, और तीसरा जो है वो लिपिडस। कौन सा? तीसरा लिपिडस। ये तीनों मिलकर रोम में शासन करते हैं। Antony इजिप्ट में जाकर अलेक्जेंड्रिया में रहने लगता है। ये जो मार्क Antony होता है वो क्या करता है, इजिप्ट चला जाता है और इजिप्ट में एक जगह है अलेक्जेंड्रिया, अलेक्जेंड्रिया में जाकर के रहने लगता है। वहाँ उसे इजिप्ट की क्वीन होती है क्लियोपेट्रा जिसका नाम होता है, उससे बेहद प्यार हो जाता है। Antony का एक सिपाही ये सब देख रहा होता है कि कैसे Antony जो है, मार्क Antony Cleopatra के प्यार में पागल होता जा रहा है और अपने हाथों से रोम की बागडोर को जाने दे रहा है। उसे लग रहा है कि अगर इसी तरीके से ये मार्क Antony Cleopatra को प्यार करता रहा तो वो दिन दूर नहीं जिस दिन जो है रोम की शासन की बागडोर किसी अन्य के हाथों में चली जाएगी। एक दिन क्लियोपेट्रा Antony से पूछती है, ये जो क्लियोपेट्रा है वे मार्क Antony से पूछती है, क्या पूछती है कि तुम मुझे कितना प्यार करते हो। इसके जवाब में मार्क Antony कहता है कि उसके प्यार को ना तो नापा जा सकता है और ना तोला जा सकता है, क्योंकि उसके प्यार की सीमा नहीं है। मैं तुम्हें इतना प्यार करता हूँ कि ना तो तुम इसे नाप सकती हो और ना तोल सकती हो। अनलिमिटेड प्यार है, यानी कि मुझे खुद नहीं पता कि मैं तुमको कितना प्यार करता हूँ। कौन कहता है जवाब में? मार्क Antony. किसके जवाब में? क्लियोपेट्रा जब पूछती है कि वह उसे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार करता है, तभी वहाँ पर एक मैसेंजर आ जाता है और वो मैसेंजर कहाँ से आता है? रोम से। कहाँ से आया होता है वो मैसेंजर? रोम से आया हुआ होता है और एक सूचना देने लगता है, लेकिन Antony इसी उसे बीच में ही रोक देता है। ये जो मार्क Antony होता है वो क्या करता है, उसको बीच में ही रोक देता है कि भाई रुक जाओ, और उसकी बेइज्जती करते हुए कि मैं अभी कुछ भी सुनना नहीं चाहता, ना मुझे रोम की परवाह है और ना ही मुझे रोम वासियों की परवाह है। अभी मैं सिर्फ अपनी महबूबा क्लियोपेट्रा की बाहों में रहना चाहता हूँ, अर्थात अपनी महबूबा क्लियोपेट्रा से प्यार करना चाहता हूँ और उसके साथ समय व्यतीत करना चाहता हूँ। कुछ समय बाद रोम में एक दूत फिर से आता है और वो जो दूत आता है वो दो सूचनाएं लाता है। पहली सूचना कि उसकी पत्नी जो फुलविया है, पहली सूचना क्या होती है कि उसकी पत्नी जो फुलविया है उसकी क्या हो गई है, डेथ हो गई है। पहली तो सूचना यही होती है कि फुलविया की डेथ हो चुकी है। और दूसरी सूचना ये कि जो पॉम्पी है, पॉम्पी पर जिसे जूलियस सीजर ने हराया था, ये वही पॉम्पी है जिसको जूलियस सीजर ने हराया था। अब उसका बेटा सेक्स्टस पॉम्पी अपनी सेना को बढ़ा रहा है, अपनी ताकत को बढ़ा रहा है और उससे अब रोम राज्य को खतरा है, यानी कि रोम के वासियों को भी खतरा है। पता नहीं वो व्यक्ति पॉम्पी का बेटा पॉम्प सेक्स्टस पॉम्पी कब रोम राज्य पर आक्रमण कर दे, क्योंकि वह अब बहुत शक्तिशाली, बहुत पावरफुल होता जा रहा है। इसलिए Antony को ऑक्टेवियस ने, यानी कि जो मार्क Antony है उसको, किसको, मार्क Antony को ऑक्टेवियस सीजर ने रोम में दोबारा वापस बुलाया है। ये सूचना सुनने के बाद Antony रोम जाने का फैसला कर लेता है और वह क्लियोपेट्रा से कुछ समय के लिए अलविदा कहता है और क्लियोपेट्रा से कहता है कि मैं कुछ समय के लिए रोम में जा रहा हूँ, तब तक के लिए अलविदा। और यह कह कर के वहाँ से रोम के लिए निकल जाता है। कौन? Mark Antony. इसके बाद क्लियोपेट्रा अपने दरबार के लोगों के साथ समय व्यतीत करने लगती है और उसके वहाँ पर एक हिजड़ा, एक एनच भी है जिसके साथ वह हंसी मजाक करती है। वह और अपना समय व्यतीत करती है। कौन? क्लियोपेट्रा, जो कि बेहद खूबसूरत है। कुछ समय बाद एक पत्र और एक प्यार भरी चिट्ठी फिर से मिलती है और एक प्यार भरी निशान, एक प्यार की निशानी भी होती है उसमें। और वो प्यार की निशानी क्या होती है? एक कीमती मोती होता है, वह क्लियोपेट्रा तक पहुंचाया जाता है। यानी कि वो प्यार की निशानी किसके लिए गिफ्ट में आई है? क्लियोपेट्रा के लिए आई है। और ये निशानी भेजी किसके द्वारा गई है? Antony ने। किसके लिए? क्लियोपेट्रा के लिए भिजवाया है कि हम अभी आ तो नहीं सकते, लेकिन आपको ये प्रेम भरा एक पत्र है और मेरे प्यार की एक निशानी जो कि क्या होता है, एक मोती होता है। इन सब चीज़ों को देख करके इजिप्ट की रानी क्लियोपेट्रा बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाती है, बहुत खुश हो जाती है और यह निश्चय कर दिया है कि वह भी Antony को एक पत्र लिखेगी। और फिर बाद में उसके Antony के पत्र को पढ़ करके वो भी डिसाइड करती है कि मैं भी Antony के लिए एक पत्र लिखूंगी। Antony जब रोम पहुंचता है तो ऑक्टेवियस उससे यह कहता है, ये ऑक्टेवियस सीजर उससे यह कहता है कि तुम इजिप्ट में अपना समय क्यों व्यर्थ में बर्बाद कर रहे हो, क्यों तुम अपना पूरा कैरियर क्लियोपेट्रा के चक्कर में बर्बाद कर रहे हो, क्या तुम्हें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं है? तुम यहाँ के शासक हो, रोम के थ्री ट्रायम्बर्स होते हैं, थ्री ट्रायम्बर्स में से तुम पहले नंबर पे हो। मार्क Antony से कहता है कौन? ऑक्टेवियस सीजर, जो दूसरे नंबर का शासक होता है। और तीसरे नंबर का शासक कौन होता है? लिपिडस होता है। क्या तुम ये नहीं जानते कि पॉम्पी से अब हमारे राज्य को खतरा है? सीजर का यह सलाहकार, वहीं पर जो ऑक्टेवियस सीजर होता है उसका एक सलाहकार होता है जिसका नाम होता है अग्रिप्पा। क्या नाम होता है भाई? ध्यान बनाए रखना, उसका नाम अग्रिप्पा है, A G R I double P A, Agrippa. तो वह Antony और ऑक्टेवियस के सामने एक प्रपोजल रखता है, एक प्रस्ताव रखता है कि ऑक्टेवियस तुम अपनी बहन ऑक्टेविया की शादी, अपनी बहन ऑक्टेविया की शादी अगर मार्क Antony से करा दो तो शादी के बाद Antony हमारे साथ यही रोम में रह जाएगा और हमें पॉम्पी से भी कोई खतरा नहीं रहेगा। Antony को भी यह प्रस्ताव समझ आता है, यह प्रस्ताव अच्छा लगता है। और इसके बाद जो <clears throat> अग्रिप्पा के द्वारा सुझाया गया प्रस्ताव था उसको मार्क एंट, मार्क Antony मान लेता है और एक्टोविया, ऑक्टेविया से शादी कर लेता है। ऑक्टेविया किसकी बहन है? ऑक्टेविया बहन है ऑक्टेविया सीजर की। अब वाइफ किसकी बन गई? मार्क Antony की। मार्क Antony की पहले वाली पत्नी का नाम क्या होता है? फुलविया होता है, जिसकी मृत्यु हो जाती है। और मार्क Antony की एक प्रेमिका भी है जिसका नाम क्या है? क्लियोपेट्रा है। ठीक है, शादी के बाद Antony ऑक्टेविया को लेकर एथेंस जा रहा है। अब शादी हो जाने के बाद ये मार्क Antony ऑक्टेविया को लेकर के कहाँ जा रहा है? ऑक्टेविया को लेकर के चला जाएगा कहाँ? एथेंस। जगह ना याद बनाए रखना, एथेंस जाएगा। ठीक है, ऑक्टेवियस पहले तो उसे रोकना चाहता है लेकिन रोक नहीं पाता, क्योंकि अब Antony, मार्क Antony की शादी ऑक्टेविया से हो चुकी है। इन दोनों को जाने के बाद जो ऑक्टेवियस सीजर अपने संघर्ष विराम को तोड़ देता है, पॉम्पी के खिलाफ युद्ध छेड़ता है और उस युद्ध में ऑक्टेवियस सीजर पॉम्पी को हरा देता है। इस युद्ध में लिपिडस, जो कि थ्री ट्रायम्बर्स में से एक ट्रायम्बर था लिपिडस, तो लिपिडस पर क्या करता है ये हम तुम्हें एक पिक के माध्यम से समझाते हैं। यहाँ पर समझो, ऑक्टेवियस सीजर पॉम्पी पर आक्रमण करता है, पॉम्पी को हरा देता है। इसके बाद ये जो लिपिडस है, लिपिडस के ऊपर ये आरोप लगाता है ऑक्टेवियस सीजर कि तुमने राजद्रोह किया है और राजद्रोह के आरोप में ये ऑक्टेवियस सीजर लिपिडस को क्या करता है, जेल में डाल देता है। इतनी बात क्लियर हो गई और समझ भी आ गई होगी। अब रोम में कितने भाई, ये तो जेल पहुंच गया, तो रोम में अब कितने शासक बचे? सिर्फ दो। कौन कौन से दो शासक बचे? एक Antony बचा और दूसरा, एक मार्क Antony बचा और दूसरा ऑक्टेवियस सीजर बचा। ये दो शासक अब रोम में रह गए। कुछ समय बाद ये सूचना क्लियोपेट्रा तक पहुंच जाती है कि Antony ने ऑक्टेविया से शादी कर ली। जब क्लियोपेट्रा को यह पता चलता है कि क्लियोपेट्रा को बहुत ज़्यादा सदमा पहुंचता है, दुख पहुंचता है कि यार मार्क Antony ने ऑक्टेविया से शादी कर ली, उसे बहुत ही गुस्सा भी आता है। लेकिन क्लियोपेट्रा अब ये पता लगाने की कोशिश करती है कि Antony की पत्नी देखने में कैसी लगती है। तब उसे ये पता चलता है, उसको ये बताता है उसका मैसेज, उसका नौकर कि रानी वो तुमसे बिल्कुल भी सुंदर नहीं है, यानी कि जो ऑक्टेविया है वो बहुत ज़्यादा सुंदर नहीं है, उससे तुम कई गुना सुंदर हो। ये बात सुन करके जो क्लियोपेट्रा होती है उसे बड़ी खुशी मिलती है, ठीक है, कि चलो ये ठीक बात है कि ऑक्टेविया जो है वो क्लियोपेट्रा से सुंदर नहीं है, ना ही। और ये भी एक जो जानकारी और दी जाती है उसके लिए कि जो मार्क Antony है ना वो भी ऑक्टेविया से प्यार नहीं करता। ये जानकर क्लियोपेट्रा को थोड़ी सी संतुष्टि मिलती है, थोड़ी खुशी मिलती है। अब ऑक्टेवियस का व्यवहार Antony के प्रति बदल रहा है। अब इधर क्या होता है, जो ऑक्टेवियस सीजर है इसका व्यवहार जो है वो मार्क Antony के प्रति बदल रहा है। इसकी शिकायत Antony, मार्क Antony अपनी पत्नी किससे करता है, अपनी पत्नी ऑक्टेविया से करता है। कहता है कि तेरे भाई ऑक्टेवियस सीजर का व्यवहार अब मेरे प्रति जो है वो बदलता जा रहा है, उसके बिहेव में परिवर्तन हो गया है। ऑक्टेविया उसकी पत्नी इसके जवाब में कहती है कि मैं जब भी रोम जाऊंगी, अपने मायके जाऊंगी, तो मैं इसके बारे में अपने भाई से बात करूंगी। यानी कि मैं रोम जाकर अपने भाई से बात करूंगी कि वह ऐसा व्यवहार मेरे पति के प्रति क्यों कर रहे हैं, ऐसा व्यवहार क्यों कर रहे हैं। ऑक्टेविया अपने भाई से बात करने के लिए इधर रोम जाती है, यानी कि जैसे ही इधर ऑक्टेविया अपने मायके रोम चली जाती है, वैसे ही उधर एंटोनियो, Antony क्या करता है, अपनी महबूबा क्लियोपेट्रा से मिलने इजिप्ट चला जाता है। उसकी पत्नी मायके पहुंची और उधर जो है Antony जो है अपनी महबूबा क्लियोपेट्रा से मिलने के लिए इजिप्ट चला जाता है। ऑक्टेविया भी रोम में देखती है कि उसका भाई Antony, सॉरी, उसका भा-, भाई जिसका नाम ऑक्टेवियस सीजर है, जिसका नाम क्या है, ऑक्टेवियस सीजर है, उसने मार्क Antony के खिलाफ पूरी सेना तैयार कर रखी है। और लिपिडस, और ये जो लिपिडस है उस पर राजद्रोह का आरोप लगाकर उसे शासन से हटा दिया है। अब रोम में सिर्फ दो लोग ही शासन करते हैं, मार्क Antony और ऑक्टेवियस सीजर। जब ऑक्टेविया अपने भाई को रोकने की कोशिश करती है तो ऑक्टेवियस उसे बताता है कि Antony ने उसे धोखा दे दिया है और वह अपनी प्रेमिका क्लियोपेट्रा के पास चला गया है। तब उसका भाई ऑक्टेवियस सीजर कहता है कि बहन तुझे मैं क्या बताऊं, और मार्क Antony ने मुझे धोखा दिया है और तुझे भी वो धोखा दे रहा है। वो अभी तुझे छोड़ करके कहाँ चला गया, वो इजिप्ट चला गया है। किससे मिलने? अपनी प्रेमिका क्लियोपेट्रा से मिलने चला गया है। किससे? अपनी प्रेमिका क्लियोपेट्रा से। इसलिए अब मेरे मन में उसके लिए कोई भी सहानुभूति नहीं दिखाई जाएगी। यानी कि अब यहाँ पे ऑक्टेवियस सीजर कहता है कि मेरे मन में, मेरे हृदय में मार्क Antony के लिए कोई सहानुभूति, कोई सिंपैथी नहीं है। Antony भी क्लियोपेट्रा और उधर जो मार्क Antony होता है वो क्लियोपेट्रा के सेना के साथ मिलकर युद्ध की तैयारी कर रहा है और अपनी सेना की ताकत को बढ़ा रहा है। ये युद्ध समुद्र के रास्ते से किया जाएगा, इसलिए जल सेना की तैयारी की जा रही है। Antony ने अपने साथ क्लियोपेट्रा की सेना को भी ले लिया है। सभी युद्ध के लिए निकल जाते हैं, लेकिन क्लियोपेट्रा जो उसकी प्रेमिका होती है वो युद्ध के बीच से ही अपने सारे जहाज़ों को लेकर वापस लौट जाती है। Antony क्लियोपेट्रा के प्यार में पूरी तरह पागल है। इधर जो मार्क Antony है वो क्लियोपेट्रा के प्यार में पूरी तरह से पागल हो चुका है। वह भी अपनी सेना को, यानी कि क्लियोपेट्रा तो बीच युद्ध में अपनी सेना को छोड़ लेकर के भाग जाती है, इधर ये मार्क Antony की जो खुद की सेना होती है, ये अपनी मार्क Antony जो है वो अपने खुद की सेना को छोड़ करके किसके पीछे चला जाता है, भागता हुआ क्लियोपेट्रा के पीछे चला जाता है। तो अब क्या हुआ भाई, सेना को छोड़कर क्लियोपेट्रा के साथ वापस आ जाता है, तो वहाँ जो बची हुई सेना को ऑक्टेवियस सीजर बहुत ही आसानी से हरा देता है और उसकी सब सेना को बंदी बनाकर अपनी सेना में शामिल कर लेता है। अब Antony जो है वो Antony पर जीत पा लेता है, यानी कि अब यहाँ पर क्या होता है, ऑक्टेवियस सीजर मार्क Antony को हरा करके जीत हासिल कर लेता है। टोटल तीन बार युद्ध होता है। और एक बात बताने को मैं भूल गया कि जो मार्क Antony होता है इसके दो बेटा भी होते हैं, ठीक है, उन्हें भी ध्यान बनाए रखना। तो यहाँ पर देखिएगा, अब कहानी थोड़ा और आगे बढ़ती है। अब भाई वापस, यानी कि इसने जीत तो हासिल कर ली, तो वापस आने के बाद जो मार्क Antony है वो क्लियोपेट्रा के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा दिखाता है कि तुम्हारी वजह से मुझे हार का सामना करना पड़ा। तुम्हारी, मार्क Antony कहता है क्लियोपेट्रा से, तुम्हारी वजह से मैं आज ऑक्टेवियस सीजर से हार गया हूँ। तभी एक वहाँ पर फिर से मैसेंजर आता है और वह क्लियोपेट्रा को एक प्रपोजल देता है। क्लियोपेट्रा से कहता है कि तुम्हें ऑक्टेवियस सीजर से डरने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम्हें ऑक्टेवियस सीजर से डरने की ज़रूरत नहीं है, वह तुम्हें कुछ नहीं कहेगा, तुम्हें कुछ नहीं करेगा, तुम्हारे राज्य पर इजिप्ट पर आक्रमण भी नहीं करेगा। बस आपको एक काम करना है। क्या काम करना है कि तुमसे वह ये चाहते हैं कि तुम किसी भी तरह मार्क Antony को उनके हवाले कर दो। क्लियोपेट्रा इस बारे में सोच रही है कि Antony वहाँ आ जाता है और उस दूत को मरवाने का आदेश दे देता है। कौन? मार्क Antony. उसे ये संदेह होता है कि उसकी प्रेमिका क्लियोपेट्रा उसे धोखा दे रही है और वह अपने मन में ये भी सोचता है कि उसे अपना आत्मसमर्पण कर देना चाहिए। क्लियोपेट्रा Antony से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा है।
क्लियोपेट्रा की एक सेविका जिसका नाम चार्मियन है, ठीक है, क्लियोपेट्रा के सामने एक प्रस्ताव रखती है कि वह वह ये कहती है कि आप अपने मरने की गलत सूचना Antony तक पहुंचा दो, जिससे Antony को अपनी गलती का एहसास होगा और वह आपको माफ़ कर देगा। क्लियोपेट्रा इस प्रस्ताव को मान लेती है और इस योजना के मुताबिक चलने लगती है। ये सूचना एंट, मार्क Antony को दी जाती है कि क्लियोपेट्रा की मृत्यु हो गई है। वह इस दुख को सहन नहीं कर पाता। कौन? मार्क Antony. और वह अपने मित्र इरोस, किससे? E R O S, Eros से कहता है कि वह उसे मार दे, लेकिन इरोस ऐसा करने से मना कर देता है कि महाराज मैं आपको नहीं मार सकता। इसके बाद Antony खुद ही खुद को अपनी तलवार से घायल कर लेता है, तलवार से खुद को घायल कर लेता है। वह पूरी तरह से तलवार नहीं मार पाता, इसलिए उसकी मृत्यु कुछ समय बाद होती है। लेकिन यह सब क्लियोपेट्रा की जो सेविका होती है, ठीक है, अटेंडेंट होती हैं, वो सब देख लेती हैं और वह आकर Antony को यह बताती हैं कि आपने ये क्या कर लिया, अभी क्लियोपेट्रा अभी क्लियोपेट्रा की मृत्यु नहीं हुई है, यह सब तो आप दोनों को खुशी के साथ मिलाने के लिए किया गया था। यह वह सेविका मार्क Antony को क्लियोपेट्रा के पास ले जाती हैं, ठीक है, ले जाती हैं। क्लियोपेट्रा मार्क Antony को मरते हुए देख बहुत दुखी होती हैं। Antony उससे कहता है कि तुम ऑक्टेवियस के साथ संधि कर लो, ऑक्टेवियस के साथ संधि कर लो या यहाँ से भाग जाओ जिससे तुम्हारी जान बची रहे। लेकिन क्लियोपेट्रा इससे मना कर देती है। इसके बाद Antony की मृत्यु क्लियोपेट्रा की बाहों में हो जाती है। ऑक्टेवियस अपने दो दूत प्रोक्यूलियस और गैलस, क्या नाम होता है दोनों दूत का, लिख लीजिएगा यहाँ पर, <clears throat> Proculeius, Proculeius L E I U S, Proculeius, और दूसरा नाम होता है G A double L U S, Gallus को क्लियोपेट्रा के पास भेजता है। कौन? ऑक्टेवियस। वह दूत यानी कि वह मैसेंजर ये सूचना लेकर आते हैं कि क्लियोपेट्रा को कोई भी खतरा नहीं है, वह आत्महत्या ना करे, बस उसे पकड़ लिया जाएगा और रोम में बंदी बना लिया जाएगा। लेकिन क्लियोपेट्रा को साथ साथ ये भी पता चलता है कि ऑक्टेवियस सीजर ने उसे रोम की गलियों में बंदी बनाकर घुमाने की योजना बना रखी है, जिससे रोम के लोगों को ये पता चल सके कि अब रोम कितना शक्तिशाली हो गया है। लेकिन क्लियोपेट्रा को ये मंजूर नहीं है कि वह यह कहती है कि Antony, मार्क Antony जो एक समय पर इस दुनिया में शासन करने की ताकत रखता था, मैं उसकी प्रेमिका इतनी बेइज्जती सहन नहीं कर पाऊंगी। क्लियोपेट्रा अपनी सेविकाओं, जो भी उसकी अटेंडेंट होती हैं, आ, उनका नाम होता है चार्मियन और इरास, को ये आदेश देती हैं कि उसके लिए बहुत सुंदर कपड़े लाए जाएं और उसका मुकुट भी उसके लिए लाया जाए ताकि मरने से पहले वह बहुत सुंदर दिख सके। क्लियोपेट्रा के लिए अंजीर से भरी एक टोकरी लाई जाती है जिसमें नीचे जहरीले सांप हैं। क्लियोपेट्रा अपने हाथ में एक सांप ले लेती है और अपनी सेविकाओं यानी कि चार्मियन और इरास को चुंबन देती है। इरास को चुंबन करते समय वह सांप काट, काट लेता है, इरास वहीं मर जाती है। इसके बाद एक सांप को क्लियोपेट्रा अपने हाथ में पकड़ लेती है, उससे उसकी छाती पर कटवा लेती है और वह सांप दूसरी बार उसकी बाजू पर काट लेता है। पहली बार वो सांप उसकी छाती पर काटता है क्लियोपेट्रा की, दूसरी बार बाह में काट लेता है और एक सांप जो होता है वो चार्मियन को भी काट लेता है, जिससे उसकी मृत्यु हो जाती है। इसका मतलब क्लियोपेट्रा और उसकी दोनों अटेंडेंट इरास और चार्मियन भी सांप काटने से मर जाती हैं। तब एक वहाँ पर पहरेदार अंदर आता है और वह देखता है कि वहाँ वह तीनों मर चुकी हैं। कौन कौन? इरास, क्लियोपेट्रा और चार्मियन। यह सूचना ऑक्टेवियस सीजर तक पहुंचाई जाती है। ऑक्टेवियस सीजर यह कहता है कि Antony की तरह क्लियोपेट्रा भी एक बहादुर लड़की है, इसलिए उसे Antony की कब्र के पास ही दफनाया जाएगा और क्लियोपेट्रा के सम को पूरे सम्मान के साथ मैं अपनी पूरा पूरी सेना के साथ उसे विदा करूंगा। और इसी के साथ ये कहानी, ये ट्रेजेडी जो है वो समाप्त हो जाती है। इतना क्लियर हो गया? तो चलो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाकी फिर मिलेंगे अगली किसी वीडियो में। आज जय हिंद, जय भारत साथियों।